हेलो गाइस, कैसे हैं आप सभी। आज हम लोग डिस्कस करेंगे गाइस Proper Noun एंड इसके अलावा Common Noun कुछ हम डिस्कस कर चुके थे जिसमें हमारे एग्जाम्पल्स रह गए थे थिंग्स के लिए, तो उन एग्जाम्पल्स को हम लोग देख लेते हैं। एंड ये लेक्चर मैं थोड़ा मॉर्निंग में रिकॉर्ड कर रहा हूँ, थोड़ा वॉइस थोड़ा सा, अ, थोड़ी ऐसी लगेगी आपको कि थोड़ा सा रफली आवाज़ आ रही होगी आपको, लेकिन चिंता ना कीजिए, क-, आवाज़ क्लियर हो जाएगी। आप सेशंस को देखते रहिए। एंड कोई भी डाउट अगर आपको क्रिएट होता है English grammar में, आप कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं। Common Noun में कुछ एग्जाम्पल्स रह गए थे, एग्जाम्पल फोर थिंग्स हमें डिस्कस करने हैं। और एक बात और गाइस, जो Common Noun मैंने आपको पढ़ाए थे वो सारे के सारे जो एग्जाम्पल्स मैंने लिखे थे, टाइप किए थे, उसमें कैपिटल लेटर मैंने टाइप किया। फर्स्ट लेटर हर एक noun का, हर एक वर्ड का लेटर मैंने कैपिटल टाइप किया है। तो आपको ये बात अवश्य मतलब ध्यान देनी है यार, ये बात कि जब भी आप एग्जाम देने जा रहे हो या जब भी आप सेंटेंस बना रहे हो तो आप Common Noun अगर यूज़ करते हो तो उन्हें आप स्मॉल लेटर से ही स्टार्ट करेंगे। Common Noun कभी भी कैपिटल लेटर से आपको नहीं मिलेगा। Common Noun की पहचान है कि वो हमेशा उसका जो फर्स्ट लेटर होता है वो स्मॉल होता है। ओके, एंड इसका अपोजिट होता है Proper Noun में, और Proper Noun आज हम कंप्लीटली डिस्कस करने वाले हैं। Proper Noun को हम लोग देख लेते हैं, एग्जाम्पल्स आप पढ़ लीजिए Common Noun के जो रह गए थे चीज़ों के लिए। Basket, bed, drum, cake, blanket, gate, bag, kite, box, ladder, bread, lamp, picture, chair, radio, television, cup, train, truck, door, watch, egg और विंडो। ये सारे के सारे एग्जाम्पल्स आपके Common Noun से रिले-, अ, रिलेटेड हैं। ओके, Common Noun ऑलरेडी मैं प्रीवियस वीडियो में डिस्कस कर चुका हूं, आप उस वीडियो को देखिए और फिर भी कोई चीज़ समझ में नहीं आती है तो आगे हम डिस्कस कर लेंगे। ऐसी कोई बात नहीं है कि मैं आपके डाउट्स को क्लियर नहीं करूंगा, आप बेझिझक मुझे कमेंट कीजिए, कोई भी डाउट है आपके डाउट का सॉल्यूशन आपको मिल जाएगा। ओके, अब एग्जाम्पल्स में तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। बास्केट समझते हैं आप क्या होती है बास्केट? एक बाल्टी को आप बास्केट बोलते हैं, पानी भरने की बाल्टी हो सकती है या एक कोई भी चीज़। ओके, तरह तरह की बाल्टियाँ होती हैं तो बास्केट कहा जाता है। वैसे बास्केट शायद एक डलिया होती है, है ना, उसके अंदर आप कोई भी चीज़ रख लेते हैं तो डलिया को भी आप बास्केट बोलते हैं। एंड बाकी आप सर्च कीजिए बास्केट क्या होती है, बाकी सर्च करना होगा आपको, गूगल पे सर्च कीजिए बास्केट क्या होती है। आप भी स्टडी करेंगे तो लगेगा कि आप भी स्टडी कर रहे हैं, और जो फोकस होकर स्टडी करता है, जो मेहनत करता है, उसी को उन सब चीज़ों का बेनिफिट मिल पाता है। तो ये डाउट है, बास्केट सर्च कीजिए, अगर आपको आता है तो कमेंट करके बताइए बास्केट का मीन क्या होता है। ओके, बेड, बेड आप समझते हैं जिस पर हम सोते हैं वो बेड होता है। ड्रम, ड्रम आप जानते हैं, बजाने के लिए जो एक इंस्ट्रूमेंट होता है उसे ड्रम कहते हैं। केक, ब्लैंकेट, ब्लैंकेट आपका कंबल हो जाता है। गेट, गेट आप जानते ही हैं। बैग, स्कूल बैग, ये तरह तरह के बैग आते हैं, वो आपके बैग कैटेगरी में। Common noun, Common noun में जो बैग वर्ड है वो पूरे पूरे बैगों को डी, आ, मतलब आ, थोड़ा समझा देता है, तो वो बैग आपका Common Noun है। जैसा कि हमने प्रीवियस वीडियो में भी समझा था, Common Noun आपके कंप्लीट ग्रुप, ग्रुप जो होता है उसको डिनोट करते हैं, उसको समझाते हैं, उसे मतलब आ, उसे एक्सप्लेन करते हैं, तो वो आपके ऐसे वर्ड क्या कहलाते हैं, Common Noun कहलाते हैं। काइट पतंग, बॉक्स, लेडर, ब्रेड। लेडर क्या होता है? लेडर होता है, ये स्पेलिंग आप जितनी वोकैब गाइस स्ट्रॉन्ग करोगे आगे इंग्लिश में काम आने वाली है। आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम या किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो या स्कूल एग्जाम देने जा रहे हो तो आपको वोकैब आना बहुत आवश्यक है, because वहाँ कुछ भी पूछ लिया जाता है। अगर आपकी वोकैब अच्छी है तो आप चीज़ों को समझ सकते हैं और ईजिली तरीके से अपने सेंटेंस, अपने active passive voice, direct indirect speech, ये सारी चीज़ें आप बना सकते हैं। ये सारी चीज़ हम आगे सीखेंगे। अभी हम <clears throat> grammar को क्लियर करते हुए चलेंगे, तो grammar पे हम ध्यान देते हैं। लैडर होती है guys, ladder, L A double D E R, ladder का मीन होता है नसैनी। ओके, सीढ़ी आप बोल सकते हैं, सीढ़ी जिस पर चढ़ के हम आ, कोई भी सामान दूसरी या तीसरी मंजिल पे हम रख लेते हैं, उसे हम लैडर बोलते हैं। ब्रेड आप समझते हैं, ब्रेड, ब्रेड मतलब रोटी या आप आहार बोल सकते हो, फूड, ये ब्रेड कैटेगरी में आता है। ओके, लैंप मतलब दीपक, picture, chair, radio, television, cup, train, truck, door, watch, egg और विंडो। ये सारे के सारे एग्जाम्पल्स गाइस आपके किस चीज से रिलेटेड हैं, चीजों से रिलेटेड हैं। ओके, ये कॉमन कैटेगरी में आते हैं। अब बात आती है गाइस Proper Noun की। What is proper noun? Proper noun are names for particular people, places और थिंग्स। मतलब कि यहां पर बात की जा रही है पर्टिकुलर चीजों की, खास चीजों की। खास लोग हो सकते हैं, खास जगहें हो सकती हैं और खास चीजें हो सकती हैं। और ऐसी चीजें जो ऐसी खास चीजें हैं वो आपकी Proper Noun के अंतर्गत आ जाती हैं। They always begin with a capital letter. ये सारे के सारे जो खास लोग हैं, जब भी आप इनका कोई नाम लिखोगे तो उनका जो फर्स्ट लेटर आएगा वो कैपिटल से स्टार्ट होगा। अब सेकंड पॉइंट बोलता है योर ओन नेम, मतलब आपका खुद का नाम, and the names of your friends, आपके दोस्तों का नाम प्रॉपर कैटेगरी में आ जाता है, Proper Noun कहलाता है। अब यहां पर कुछ नाम मैंने लिखे गए हैं, लिख दिए हैं। Here are some more names of people, जैसे अली बाबा, आपने बहुत ही फेमस नाम है, आपने सुना होगा अली बाबा और चालीस चोर वाली कहानी आपने पढ़ी होगी। हैरी पॉटर, हैरी पॉटर आपने मूवी देखी होगी, तो हैरी का एच कैपिटल, पॉटर का पी कैपिटल। उसका नेम क्या है? फर्स्ट नेम है हैरी और लास्ट नेम क्या है? पॉटर। तो हैरी का एच कैपिटल और पॉटर का पी कैपिटल। उसके बाद में रॉबिन हुड, रॉबिन हुड एक बहुत प्रसिद्ध राइटर हैं, ओके, लेखक हैं, उन्होंने बुक लिखी हुई है। बुक का नाम तो अभी याद नहीं आ रहा है गाइस, बट रॉबिन हुड एक प्रसिद्ध, एक फेमस राइटर हैं। और इस प्रकार रॉबिन का आर कैपिटल और हुड का एच कैपिटल।
तो capital noun, sorry Proper Noun में आप जो लेटर होते हैं, अ, उनका फर्स्ट लेटर कैपिटल हो जाता है। अगर आप अपना नाम लिख रहे हो तो मेरा नाम जैसे जितेंद्र है तो जितेंद्र का जी कैपिटल हो जाएगा एंड मेरा सरनेम पठारिया है तो पठारिया का पी कैपिटल हो जाएगा। ओके, तो इस तरीके से आप अपने, अ, Proper Noun में जो भी वर्ड आपका है उसका फर्स्ट लेटर आप कैपिटल बनाएंगे। English Grammar, सॉरी, जब भी आप सेंटेंस बनाएंगे, एक्टिव पैसिव वॉइस बनाएंगे, डायरेक्ट इनडायरेक्ट स्पीच बनाएंगे और प्रैक्टिस जब मैं आपको करवाऊंगा ये सारी चीज़ आप करेंगे तब वहाँ पर आपको फर्स्ट लेटर अगर आपका Proper Noun है तो उनको आप कैपिटल ही लिखेंगे सेंटेंस के अंदर। ओके, अब नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं, the names of countries and their people are also Proper Nouns. मतलब जितने भी देश हैं और उनके जो लोग हैं वो Proper Noun के अंतर्गत आ जाते हैं। जैसे कोई अमेरिका का कोई व्यक्ति है तो उसे आप अमेरिकन बोलोगे, कोई इजिप्ट का कोई व्यक्ति है तो उसे आप इजिप्टी, इजिप्टिशियन बोलोगे, कोई इंडिया का है तो उसे इंडियन बोलोगे, इटली का है तो इटालियन बोलोगे, थाईलैंड का है तो थाई बोलोगे, जापान का है तो जापानीज बोलोगे, कोरिया का है तो कोरियन बोलोगे, मलेशिया का है तो मलय बोलोगे। ओके, एक व्यक्ति है तो मलय, बहुत सारे व्यक्ति तो मलेशियंस हो जाता है, ये भी हम आगे देखने वाले हैं। फिलीपींस, अ, फिलीपींस एक कंट्री है, उसका कोई एक व्यक्ति है तो आप फिलिपिनो बोलोगे। ओके, पाकिस्तान, पाकिस्तान का एक व्यक्ति है तो पाकिस्तानी बोलोगे। ये बात समझ आ गई। अब आपको वीडियो रिवाइंड करके देखनी है, रिवाइंड करके देखनी है और समझना है चीज़ों को। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट हम आगे कंटिन्यू करते हैं इसे। अब देखिए यहाँ पे कंट्री लिखी गई है एंड उनके लोग लिखे गए हैं। ओके, अमेरिका, अमेरिका का अगर एक व्यक्ति है तो अमेरिकन हो जाएगा। बाकी अगर मैं ऐसा बोलूँ, कोई सेंटेंस ऐसा हो कि मैंने एक बस देखी जिसमें अमेरिकन्स जा रहे थे, ओके, तो अगर ज़्यादा लोग हैं तो अमेरिकन्स हो जाएगा। America Americans, Egypt Egyptians, India Indians, Italy Italians, Japan the Japanese. Japanese में क्या होगा, ज़्यादा जापानीज है या एक जापानीज है, होगा जापानीज ही। ओके, इसके बाद अगर कोई डाउट है, आपको लगता है कि शायद कुछ गड़बड़ है, तो ध्यान दीजिए उन सारी बातों पर। और स्टडी में तभी बात बनती है जब आप एक एक चीज़ पर ध्यान दें, because टीचर तो बिल्कुल क्लियर ही पढ़ाता है, लेकिन फिर भी कोई ना कोई गलती टीचर जरूर छोड़ता है जिसको आप फाइंड आउट करें एंड कमेंट करके उसका बताएं कि जिससे आप लेक्चर पर ध्यान दे रहे हैं, इससे पता पड़ता है कि आप फोकस होकर लेक्चर को सुन रहे हैं एंड डेडिकेटेड हैं स्टडी के लिए। ये बात आपको ध्यान देनी है। ओके, कोरिया, कोरिया का एक व्यक्ति तो कोरियन, ज़्यादा है तो कोरियंस। मलेशिया, मलेशियंस, एक व्यक्ति तो मलय, ज़्यादा व्यक्ति तो मलेशियंस, जैसा कि मैंने अभी बताया था। पाकिस्तान, पाकिस्तान मतलब एक व्यक्ति, समझ रहे हैं आप, सॉरी पाकिस्तान कंट्री है, एक व्यक्ति नहीं है, पाकिस्तान एक व्यक्ति है और अगर, अ, सॉरी पाकिस्तान कंट्री है और एक व्यक्ति है तो पाकिस्तानी हो जाएगा, और ज़्यादा व्यक्ति हैं तो पाकिस्तानीज हो जाएगा। ओके, फ्रांस का कोई व्यक्ति है तो ज़्यादा है तब भी फ्रेंच आ रहा है, और शायद शायद ही बोल रहा हूँ मैं, अभी कंफर्म नहीं है, और एक है तब भी फ्रेंच ही आएगा। ये डाउट आपके लिए है, आप इसे सर्च कीजिए और कमेंट बॉक्स में इसका आंसर कमेंट कीजिए कि फ्रांस के एक व्यक्ति को क्या कहा जाता है और अगर बहुत सारे ग्रुप में व्यक्ति हैं तो उन्हें क्या कहा जाएगा। थाईलैंड, थाईलैंड एक कंट्री है और उसका अगर एक व्यक्ति है तो थाई, जैसा कि हमने प्रीवियस स्लाइड में देखा है, एंड ज़्यादा है तो थाईज हो जाएगा। ओके, ये कुछ एग्जाम्पल्स थे, आपको लर्न नहीं करने हैं, समझने हैं केवल, और डेली वीडियोस भी आप देखोगे तो आपको ग्रामर क्लियर हो जाएगी। एंड इसके अलावा हम सेंटेंस बनाएंगे, एक्टिव पैसिव वॉइस बनाएंगे, डायरेक्ट इनडायरेक्ट स्पीच बनाएंगे, बहुत सारी चीज़ें गाइज अभी आने आगे आने वाली हैं। एंड अगर आप इन लेक्चर्स को सुनते हैं तो गवर्नमेंट एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो वहाँ भी ये काफ़ी बेनिफिशियल होंगे। इसलिए जितने भी दोस्त अगर आपके इन वीडियोस अगर आप देख रहे हैं जो प्रिपरेशन कर रहे हैं इंग्लिश में उन्हें प्रॉब्लम है, तो आप बेझिझक इन वीडियोस को ना शेयर कर सकते हैं, जिससे उनको भी कुछ बेनिफिट मिल सके। ओके, तो शेयर कर दीजिए सभी फ्रेंड्स को। ओके, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं। अब पॉइंट आता है guys, the names of towns, cities, buildings and landmarks are proper noun. Clear है? जितने भी टाउन हैं, जितनी भी सिटीज हैं, जितनी भी बिल्डिंग्स हैं, जितने भी लैंडमार्क्स हैं, ये Proper Noun है। अब लैंडमार्क का मीन क्या होता है? ओके, ये कमेंट करके मुझे बताइए लैंडमार्क का मीन क्या होता है। अब देखिए टाउन भी कौन से वाले होंगे जो फेमस हैं, ठीक है। अब फेमस जब टाउन है, टाउन का तो स्पेशली नाम ही होगा, तो वो तो ऑलरेडी फेमस ही हो गया। जैसे ग्वालियर, मैं ग्वालियर में रहता हूँ तो ग्वालियर एक सिटी है। ओके, तो ग्वालियर एक सिटी है तो एक ही ग्वालियर है, दस तो ग्वालियर है नहीं है, समझ रहे हैं आप। तो होता क्या है, जितनी भी चीज़ें हैं, टाउन्स हो गए, सिटीज़ हो गई, बिल्डिंग्स हो गई और लैंडमार्क हो गई, ये Proper Noun कैटेगरी के अंतर्गत आते हैं। ये क्लियर है आपको? एग्जाम्पल्स आप देख लो, हांगकांग, हांगकांग नाम सुना है आप लोगों ने? <clears throat> ये चाइना से रिलेटेड है, ठीक है। एंड इसके अलावा इजिप्ट, इजिप्ट तो एक कंट्री है। And the Great Wall of China, ये एक क्या बोलते हैं, चीन की दीवार जिसे बोलते हैं, तो ये भी एक बहुत ही पर्टिकुलर खास चीज़ हो गई जिसका नाम बहुत फेमस है, the Great Wall of China. तो ग्रेट का जी कैपिटल, वॉल का डब्ल्यू कैपिटल, ऑफ को आप नॉर्मल लिखोगे, चाइना का C capital. Okay, the Great Wall of China इस तरीके से इसको लिखा जाता है, ये Proper Noun है। Okay, the Statue of Liberty, Tokyo, Sydney, Bangkok, New Delhi, London, Denver. Denver क्या है? डेनवर एक सिटी है जो कोलोराडो के अंतर्गत आती है। कोलोराडो, आप ये कोलोराडो की कैपिटल भी कहलाती है, ठीक है। कोलोराडो जो आपका जो है, आप शहर बोल सकते हैं, वो आपका कहाँ से रिलेटेड है? अमेरिका से रिलेटेड है। ओके, ठीक है। अब इतना आप डीप में नहीं जाएंगे, आपको Proper Noun समझना है, आराम से समझिए, कोई दिक्कत नहीं है। डेनवर एक सिटी हो गई और उसका डी कैपिटल आ रहा है। न्यूयॉर्क हो गया, सेंट्रल पार्क हो गया, पेरिस हो गया, दी एफिल टावर हो गया, बीजिंग हो गया, Big Ben, Pikes Peak, Brooklyn Bridge, the Leaning Tower of Pisa, the Grand Canyon. ये सारे के सारे Proper Noun थे, बहुत ही पर्टिकुलर चीज़ें थी, चीज़ें नहीं बोलेंगे, पर्टिकुलर नेम्स थे, पर्टिकुलर नाउन्स थे जो Proper Noun कैटेगरी के अंतर्गत आते हैं। क्लियर है आपको? ठीक है, आगे बढ़ते हैं। The days of the week and the months of the year are Proper Nouns, ये बात क्लियर है। The days of the week, सप्ताहों में जो सप्ताह होते हैं उनके जो दिनों के नाम होते हैं, संडे, मंडे, ये सारे के सारे Proper Noun कैटेगरी के अंतर्गत आते हैं। और एक बात आपको जाननी अति आवश्यक है, या आपको आती है तो बताइए कि first day of the week कौन सा होता है, संडे या मंडे या सैटरडे, बताइए कमेंट करके। वैसे मैंने लिख दिया पॉइंट में। And months of the year are Proper Noun, सालों में जो साल रहते हैं उनके जो महीने होते हैं वो भी आपके किस कैटेगरी में आते हैं गाइस, Proper Noun कैटेगरी में आते हैं। अब यहाँ पर एक पॉइंट लिखा गया है, January is the first month of the year and Sunday is the first day of the week. Clear है? अब यहाँ पे डेज भी लिखे हैं, मंथ्स भी लिखे हैं एंड आप चेक कर सकते हैं। और ये स्पेलिंग अच्छे से याद कर लेना, बिकॉज फरवरी की स्पेलिंग किसी से पूछते हैं तो गड़बड़ कर देता है वो, तो थोड़ा फरवरी की स्पेलिंग पे ध्यान दें। एंड बाकी सारी चीज़ तो आपको आती आती हैं। Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday और संडे। संडे आपका first day of the week है, बिकॉज ये संडे जो है वो सन से रिलेटेड है, है एंड जो सन है वो हर एक चीज़ का आरंभ होता है। हमारी दिन की शुरुआत सन से होती है, सूरज से होती है। इसी संडे को हिंदू कैलेंडर के अकॉर्डिंग, अ, फर्स्ट, अ, अ, डे रखा गया है वीक का। बाकी इसमें मतभेद बहुत है कि संडे है या मंडे है। बाकी आप अभी संडे को, अ, याद कीजिए, बिकॉज बुक में से जिसमें से मैं आपको पढ़ा रहा हूँ उसमें संडे ही दिया गया है और संडे ही राइट है। ओके, इतना कंफ्यूज होने की आवश्यकता नहीं है, आपका संडे ही first day of the week है। ठीक है, जनवरी, फरवरी, मार्च, इसमें जनवरी आपका first month of the year होगा। ठीक है गाइस, आज हमने Proper Noun, अ, डिस्कस किया है। लेक्चर आपके डेली कंटिन्यू होंगे, आप वीडियोस को देखिए, कोई भी डाउट आपको आता है तो कमेंट करके मुझसे डिस्कस कीजिए। एंड, uh, मिलते हैं next video में, और भी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। English grammar class आपकी बहुत ही प्रॉपर तरीके से चलेगी एंड आपके डाउट्स भी क्लियर होंगे एंड अपने डाउट्स भी आप, uh, मुझे कमेंट करके भेज सकते हैं, उनके सॉल्यूशन मैं आपको दूंगा। एंड अपने फ्रेंड्स को ज़रूर वीडियोस, uh, ये सारी सारी वीडियोस आप शेयर कीजिए एंड कमेंट कीजिए एंड लाइक कीजिए वीडियो को। मिलते हैं गाइस next video में एंड जब भी हम मिलेंगे कुछ नई एनर्जी के साथ मिलेंगे और कुछ अच्छा सीखने के लिए, कुछ नया सीखने के लिए मिलेंगे। Wish you all the best, thank You So Much, bye bye.